हेलो फ्रेंज वेलकम टू वाइफाई एजूकेशन हव यूटूब चैनल स्वागर है दोस्तो आप सभी का वाइफाई एजूकेशन हव यूटूब चैनल में हैं दोस्तो हम इस वीडियो सेशन में पढ़ेंगे डेली का करंट अपयर जैसा कि आपको मालूम महीं होगा दोस्तो आज है साथ परवरी और हम साथ परवरी के जितने भी डेली का करंट अपयर है अपने रीडिंग न्यूज पर है समन्दित जान से भी अपने सुरो से जोते हैं से यहां पर जानकरी चुटा के आपको करंट अपयर फरदान किया जाएगा और दोस्तो आने वाले सभी एक्जामी बहुत महत्पुन रहने वाला करंट अपयर अपने दोस्तों सब्सक्राइब कर ले पास में लगी बेल आइकन भी दबा ले ताकि लेटेस्ट वीडियो और गोर्मेट जोब से समधित अपडेट आपको समय समय पर मिलते रहे चलिए दोस्तों अपने पहले प्रस्ट की बात करते हैं पहला प्रस्ट आज का अपना हाल ही में आपदा परबंदन ड्रोन ने माइक्रोशोप्ट चैलेंज जीता है यह किसके द्वारा निर्मित किया गय है माइक्रोशोप्ट चैलेंज की बात की दोस्तों यह किसके द्वारा निर्मित किया गया है आपको बताना है आपदा परबंदन ड्रोन है माइक्रोशोप्ट चैलेंज जीता है तो यह किसके द्वारा निर्मित किया गया है आई-ाई-टी मदराज के द्वारा और दोस्तो इसके द्वारा आपदा परबंधन ड्रोन के द्वारा यहाँ पे नाम से पता चलता है आपदा परबंधन यानि कोई भी आपदा हो तो वहाँ से लोगों को सटिक जानकारी वहाँ पर परदान करने के लिए इसको मतलब है निर्मित किया गया है और यहाँ पर जो Microsoft Challenge दोस्तो यह IIT मदरास ने जीता है यहाँ पर आप कह सकते हैं IIT मदरास कह सकते हैं क्योंकि इनके द्वारा निर्मित है तो यहाँ पर दूसरा और तीसरा किताब किसने जीता यह भी आपको ज्यान रखना है उनसे दिमित software बगेरा से तो यहाँ पर second तो आता है IIT गुहावटी का नमर आता second और third नमर पर आया था IIT जोदपूर का नमर आया था IIT जोदपूर third नमर पर था और second नमर पर गुहावटी था और पहले नमर पर आप कहसे हैं IIT मदराश चलिए दोस्तो अपने अगले परसंट की बात करते हैं आज का अपना दूसरा फिसन है तो अगला परसंट अपना मुगल गार्डन कहां इस्तित है मुगल गार्डन के बार में बात की कि दोस्तो अपनी न्यूज में है काफी तो आपसे यह है पूछ लिया गया है तो यहाँ पर जो अपना सही अंसर है दोस्तो वो हो जाएगा C बिल्कुल सही अंसर है यानि नई दिल्ली के अंदर इस्तित है मुगल गार्डन तो फ्रेंड्स अपन नई दिल्ली की बात करते हैं यहां के CM कौन है यहां के CM है अर्विंद केदरिवाल जी यहां के CM है आपको मालम में होगा और दोस्तो दिल्ली भारत की राजदानी कब बना था काफी बार एक्जाम में पूछ से गया है अनिल बेजल आपको नाम द्यान रखना है गवर्नर है और उप मुख्य मंत्री है यहां पर तो उप मुख्य मंत्री का नाम भी आपको द्यान रखना है मनी सिसोध्या मनी सिसोध्या का नाम द्यान रखना है जो यहां के उप मुख्य मंत्री है चलिए दोस्तो अपने अगले प्रस्ण की बात करते हैं अगला प्रस्ण है अपना गुरु नानक देव जी के पांसो पचासवे परकास परोपर किस दातू का शिक्का जारी किया जाएगा पांसो पचासवे परकास परोपर बात की दो तेरे फरवरी को दोस्तो दिली में सिक कॉन क्लेव का आयोजन होगा और दोस्तो इसमें इसको लौच किया जाएगा और इसी के साथ दोस्तो कोफी टेबल बुक नाम क्या है कोफी टेबल बुक आपको नाम द्यान रखना है कोफी टेबल बुक भी लौच की जाएगी दोस्तो इसके अंदर क्या है दोस्तो आपको द्यान अकना है नानक जी के जो संदेश थे गुरुनानक जी के और उनकी यात्रा और उनसे चुड़ी हर जानकरी इस बुक के अंदर उपलबत होगी नाम क्या है कोफी टेबल बुक चलिए दोस्तों आपने अगले प्रसंती बात करते हैं अगला प्रसंत अपना नेशनल वर मेमोरियल कहां पर बनाया गया है वर मतलब यू दोता है आपको पता ही होगा तो यह कहां पर बनाया गया है मेमोरियल आपको बताना है तो यहाँ पे जो अपना सही अंसर है दोस्तों वो हो जाएगा नई दिली डी बिलकुल यहाँ पे सही अंसर है यानि कि नई दिली के अंदर National War Memorial बनाया गया है पचीस फेरियोरी को, पचीस फरवरी को दोस्तों नरेंदर मोधी जी इनका उदगाटन करेंगे यह बात आपको ध्यान रखना है War Memorial में क्या है किसलिए है दोस्तों इसके बारे में भी हम यहाँ पे बात कर लेते हैं तो आजादी के बाद जितने भी दोस्तों अपने सही जैनिक हैं उनके नाम इसमें लिखे गए हैं उनके नाम लिखे गए हैं और जो अपनी छे लड़ाई होई है जैसे 1962 एको तर है पिचो तर की है छे एहम लड़ाई हो की पूरी पूरी इसमें युद्धों की इसमें बारे में बताया गया है जानकरी यहाँ पर उपलबद होगी और जो भी सही दोय आज़ादी के बाद उन सब जेनिकों के इसमें ना प्रस्ताव रखा था और 2017 के अंदर इसका प्रस्ताव अपना जो कारे है वो शुरू हो चुका ता और अधी बनकर प्यार है और 27 फरवरी को यहाँ पर 25 फरवरी को यहाँ पर मोदीजी उद्गाटन करेंगे इसका यह बात आपको ध्यान रगने हैं इसके अलावा दोस्तो यहाँ पर आपको एक और बात पता दे जो अपना पहला विश्वी युद्वा था वर्ल्ड वोर हुआ था पहला पहला वर्ल्ड वोर और अपगान केंपेन युद्वा था उनमें अपने लगभग 24,000 सेनिक थे वो मारे गए थे और उस सेनिक के याद में दोस्तों इंडि इंडिया गेट अंग्रेजों के दोरा बनाए गए था पहले वर्ल्ड वार और एक अपगान केंपेन हुआ था उन दोनों में जो अपने 84,000 सेनिक मारे गए थे उनकी याद में बनाए गए था उसके बाद दोस्तों आपको बता दे 1971 में जो युद हुआ था उस युद में सेनिक सही दोए थे उनके समान में यहाँ पर इंडिया गेट पर जो अमर जवान जोती मसाल है वो यहाँ पर जलाईगी थी तो आपको करमवाई ध्यान रखना है पहले क्या हुआ था यहाँ पर इंडिया गेट हुआ उसके बाद यहाँ पर 1971 के अंदर अमर जवान जोती मस साल जलाएगी और अभी 2019 के अंदर यहां पर नेशनल वोर मेमोरियल बनाया गया है यह बात आपको ध्यान रखनी है गरम से चलते हैं दोस्तों अपने अगले प्रसंद की बात करते हैं अगला प्रसंद अपना सेयंसवर है यह बिल्कुल सेयंसवर है यानि आप भार्त की रेंकिंग यहां पर सात्वी रेंकिंग है और दोस्तों जो अपना मंगलवार था उस दिन अपना मनें गया था शेफर इंटरनेट डे आपको ज्यान रखना है सेफर इंटरनेट इंटरनेट डे मनाया गया था यहां पर तो उस दिन दोस्तों इसके बारे में यहां पर इंडेक्स जारी किया गया और यहां पर बताए गया पुल जो 22 देश हैं उनकी यहां पर सर्वे किया गया 18 से 37 एर के जो भी लोग है उनकी पर सर्वे किया गया वोटिंग की गया तो यहां पर अपनी बार्थ की रेंकिंग बताए किस पर यह डिजिटल सिविलिटी इंडेक्स यह आपको दोस्तों समझ में आया गया है उमीद करता हूँ अगर नहीं आया तो और भी आपको इसमें बता देता हूँ यानि कि जो ओनलाइन अपन बादचीत करते हैं किसी से बगेरा तो ओनलाइन सिस्टा चार पे यह है अधरीत है अब बात कर लेते हैं दोस्तों माइक्रोशोप्ट की तो माइक्रोशोप्ट कब फाउंडेड वाता चार अप्रेल 1975 को माइक्रोशोप्ट फाउंडेड वाता और इसके फाउंडर कौन थे यह बात आपको पता रखनी है तो यहाँ पे फाउंडर थे बिल गेट्स बिल गेट्स और एक नाम और आद रखना है पॉल एलैन थे जो इसके फाउंडर थे बिल गेट्स और पॉल एलैन इसके फाउंडर थे इसका दोस्तो हेड़पवाटर आपको द्यान रखना है तो वासिंग गटन के अंदर इसका हेड़पवाटर है माइक्रोशोप्ट का आगे बात करतें दोस्तो अभी वरतमान में इसके चेर्मेन कोई है तो जोहान W. Thompson नाम याद रखना है जोहान W. Thompson इसके नाम है वो चेर्मेन है चेर्मेन से जड़ा आपको नाम याद रखना है सीठमेन सीठमेन के बारे में काफी बात पूछ गया है तो सत्या नडेला सत्या नडेला है जो अभी Microsoft के CEO है तो ये बात ही दोस्तों Microsoft और भारत के जो अपना Digital Civility Index है इसके बारे में अब बात करते हैं आपने अगले प्रस्न की अगला प्रस्न है आल ही में कहां पर गांदी सप्ता का आयोजन किया गया है गांदी सप्ता की बाकी की दोस्तों कहां पर इसका आयोजन आली में किया गया है तो यहां पर आपना सही अंसर है दोस्तों नई दिल्ली बिलकुछ सही अंसर है यानि नई दिल्ली में गांदी सप्ता का आयोजन किया गया है दोस्तो दिल्ली विश्वी जला का जो गांधी भवन है उसके अंदर आयोजित किया गया था और 30 जनवरी से आपको बता दे 30 जनवरी से 5 फरवरी तक सबतहा गांधी सबतहा मनाया गया था यह बात आपको धान रखनी है चले अगले पर्सण की बात करते हैं अगला पर्सन हैegenकि में युवा कलाकारों को प्रौसाइट करने के लिए 105 महोस्वे 2019 कहा आयोजित किया गया है सोपान महोसवों की बात की दोस्तो इसका अयोसवे ख़र किया आपको बतना है चार उप्षन आपके समनने हैं तो यहां पर दोस्तो जो अपना सही एंसवर है वो सी बिलकुल सही एंसर हो जाएगा यानी नई डिली के अंदर सोपान महोसवे हो जाए 19 Ioset के अगया है युव कलाकारों को परोशाहित करने के लिए अगले प्रसंट की दोस्तों अपन बात करते हैं अगला प्रसंट है Corporate Bank के CEO कौन है और आपको बताना है Chief Executive Officer की बात वी सरी कौन है आपको बताना है तो यहां पे जो अपना सही आंश्वर है वो हो जाएगा पीवी भारती पीवी भारती इसके MD and CEO है Corporation Bank है यहाँ पे चार ओप्सन और भी दिये हैं तो राकेश सर्मा के बारे में आपको ज्यान रखना है दोस्तो IDBI Bank IDBI Bank है उनके MD and CEO दोनों है राकेश सर्मा जी अतुल कुमार गोयल के बारे में द्यान रखना है युको बेंक के MD and CEO है अतुल कुमार गोयल रिसेंटली ही 2018 के दिसंबर में नुक्त किये गे थे दोस्तो दिसंबर या नवंबर के अंदरकत तो आपको इसका भी द्यान रखना बहुत जरूरी है और मध्यून जब महाम आया तो ये दोस्तो सिंडिकेट बेंक के MD and CEO है ये भी आपको द्यान रखना है यानि कि जो एक प्रस्न है इसके अंतरकत आपको खुल मिला के चार प्रस्नियां पे देखने को मिल गए है कोर्पोरेशन बेंक के दोस्तो फाउंडेड की बात कीजे तो 12 मारच 1906 के अंदर इसका फाउंडेड हुआ था और इसका हेड़कॉर्टर आपको ध्यान रखना बहुत मैत्व पुर्ण है तो हेड़कॉर्टर है इसको दोस्तो मंगलूरू करना तका के अंदर इसका हेड़कॉर्टर है ये बात आपको मालूम होनी चाहिए अगले प्रस्न की दोस्तो बात करते हैं दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा LPG उपभोगता देश कौन सा बन गया है दुनिया के सबसे बड़े दूसरे सबसे बड़े LPG उपभोगता देश की बात कीगी है कौन सा देश है आपको बताना है तो प्रेंट्स यहाँ पे जो अपना सही अंसर है वो आपको पता चले गया होगा इंडिया इसका बिल्कुल सही अंसर है दोस्तों इसके बारे में आपको थोड़ी बहुत LPG से समन्दित और यहाँ पे जानकरी बता देता हूँ सबसे पहले तो आपको ज्यान रखनी है पेट्रोलियम सचीव कोने है तो MM कुटी MM कुटी है नाम करके वो पेट्रोलियम अपने मामलों के अपने सचीव है यह बात आपको ज्यान रखनी है और इन्होंने बताया दोस्तों MM कुटी है उन्होंने बताया कि LPG की जो अभी मांग है उसके अनुसार आपको बढ़ कर कितनी बताईगी है कि 2025 तक 24 फिश्दी बढ़ने का इन्होंने अनुमान बताया यानि 2025 तक अपनी जो अभी मांग है उसकी 34 फिश्दी बढ़ जाएगी LPG की मांग के बढ़ने के करण और आपको पताया होगा दोस्तों परदान मंत्री उज्वला जो अपनी योजना चलाईगी थी उज्वला योजना उश्य काफी यहाँ पर जो बढ़ोतरी हुई है LPG की मांग में तो उज्वला योजना के बारे में भी आपको बता देते हैं कि मई 2016 के अंदर इसकी शुरुआत की गी थी और इसके ते दोस्तों आपको पिछले कुछ वीडियो में मैंने बता है कि 6 क्रोड गेस कनेक्शन दिये जा चुके हैं और 2020 तक 8 क्रोड गेस कनेक्शन दिये जाने का इन्होंने लक्षी रखा है अब आपको पेट्रोलियम मंत्री भी ध्यान रखना बहुत जरूरी है दर्मेंदर परदान है दोस्त दर्मेंदर परदान है वो यहाँ पर पेट्रोलियम मंत्री है दर्मेंदर परदान जी है पेट्रोलियम मंत्री आपको इसके बारे में ध्यान रखना है तो दोस्तो ये था आपना जो LPG Connection से समदित जो भी अपनी जान करी थी वो यहांपे बताई गई अगले प्रस्ण की बात करते हैं दोस्तो अगला प्रस्ण है ए आर रहमान से समदित बहुत ही मैंत प्रस्ण है दोस्तो ए आर रहमान को ओसकर समान कब दिया गया था आपको बताना है तो यहांपे जो अपना सही अंस्वर है दोस्तो वो तो हो जाएगा यह बिल्कुल सही अंस्वर है यानि 2009 के अंदर ए आर रहमान को ओसकर समान दिया गया था इनके 10 साल पूरे वे हैं ओसकर अवार्ड मिले वे तो अभी बहुत बड़ी सेरेमनी रखेगे और बहुत साइ न्यूज के अंदर है तो जो चीज न्यूज में होती है वो डेफिनेटली पसंद पूछा जाता है चाहे जीके से रोल इरिलेट करके पूछा या करण चिखेगे तो आपको इसके बारे में ध्यान रखना है 2009 के अंदर इनको दिया गये था और भी जानकारी बता दे दोस्तो तो इनको च्यार बार तो राष्ट्रिय प्रुषकार मिल चुका है सन 2000 के अंदर दोस्तो इनको पदम सिरी अवार्ड मिल चुका है सन 2000 के अंदर जो MP गवर्मेट दोस्तो उसके द्वारा इन्हें लता मंगेश कर अवार्ड दिया गया है एक बार दिया गया है ये बात भी आपको ज्यान रखना है इन्हें 6 बार दोस्तो तमील लाड़ू स्टेट फिलिम अवार्ड मिल चुका है और 11 बार फिलम फेयर अवार्ड मिल चुका है 2006 के अंदर दोस्तो इन्हें विश्वे संगीत में योगदान के लिए इस्टेनफोर्ड युनिवेसिटी अपनी जो इस्टेनफोर्ड युनिवेसिटी उन्होंने इसे समानित किया था और 1905 में दोस्तो इन्हें मिला था मोरिसस नेशनल अवार्ड मिल चुका है 1905 में संगीत में योगदान के लिए अब दोस्तो इनका जो बेस्ट शालरा वाग 2009 2009 के अंदर उन्हें कुल तीन अवार्ड मिले एक तो मिला दोस्तो इनको अपना गोल्डन ग्लोब अवार्ड कौनसा अवार्ड मिला गोल्डन ग्लोब अवार्ड बहुत मैत्पुन अवार्ड दोस्तों जो इन्हें मिला 2009 के अंदर 2009 के अंदर ही दोस्तों इन्हें मिला जो अपना ओसकर अवार्ड के भी बात कर रहे हैं वो भी मिला इन्हें 2009 के अंदर 2009 के अंदर ही दोस्तों दो बार ग्रेमी अवार्ड मिला दो Grammy Award है जो इन्हें मिला था किस लिए मिला था फिलम का नाम आपको अगर पूचा जाए तो फिलम का नाम था Slam Dog Millionaire Slam Dog Millionaire फिलम थी उसके लिए Golden Globe मिला और उसी के लिए Oscar Award मिला और उसी का सौंग था जै हो जै हो सौंग था उसके लिए Grammy Award मिला था तो यह बात आपको ज्यान रखनी है ए आर रहमान से समन्दित यहाँ पर प्रसंद पूचा गया रहे हैं तो यहाँ इनके बारे में related जो भी news है आपको विस्तासे जाननी बहुत ज़रूरी होती है दोस्तो अगला प्रसंद अपना Land Pulling Portal कि द्वारा लॉंच लेंड पुलिंग पॉर्टल की बात ही दोस्तों किसके द्वारा जारी किया अगया यह बात आपको बतानी है तो यहां पर अपना सही न्शर दोस्तों वह बिल्कुल सही ज्यकुल सही एंस है यानि नई बिलिए दिलीए विकास प्रादिक्रण पूर को लिगार किया गएि अपने शेरी विकाश्मन्तर है हर्दीप पूरी रहरे स्फुराइख्यन सहरी विकाश्मात्र दोस्तों उनके दुखरा ओर दिली के हैं क Wenn इन एक काते हैं वाप म thấy tul Illinois वहां पर पीच्छे मैंने क्लानार वोला था लेकिन यहांपे आफ 타 एल जी कहेंगे क्योंकि एल जी है वो अनील बेजल और हरदीव सीपूरी इन्हों ने इसको लॉंच की है तो यह बात आपको द्यान रखनी है लेंड पुलिंग पोर्टल दिल्ली विखाश परिदेगन द्वारा और सहरी विकाश मंत्रिय केंद्रिय हरदीव सीपूरी आपको इनका नाम भी द्यान रखना है कभी-कभी केंद्रिय मंत्री मंदल से भी परशन पूस लिया जाता है तो दोस्तो यह था आज का अपना महफूरून करण टपे सेशन वीडियू अच्छा लगे दोस्तो लाइक जुरूर करें अपने दोस्तों किषा ज़्यादा शेयर करें चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया चैनल सब्सक्राइब कर ले दोस्तों धन्यवाद दोस्तों जाहिंद और PDF के लिए दोस्तों डिस्क्राइब लिंक दी गया वहाँ से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं